फैंस के गुस्से से घबराई असितमोदी ने लिया बड़ा फैसला पर ये क्या दर्शको का दिल ये देखकर तूट गया कि हर बार की तरह इस बार भी द्याबेन के वाफसी नहीं हो पाई लोगों ने शोसल मेडिया पर शोके मेकर असितमोदी के खलाफ अपनी भरास निकालने शुरू कर दी हतो तब हो गई जब कुछ फैंस गालिया देने पर उतर गए असितमोदी ने इन सब के बाद अब एक बड़ा फैसला लिया है असितमोदी ने माना की तारक मेहता के जबरदस्त फैंस उने द्याबेन की फैक वाफसी दिखाने के लिए गालिया तक दे रहें इट एम से बात करते हुए उन्होंने आगे कहा पर हम क्या करें हम पूरी तैयारी के साथ द्याबेन को वापस लेकर आएंगे हम कोशिस करेंगे कि दिशावकानी की द्याबेन बन कर वापस आए वो आती है तो उससे अच्छी और कोई बात नहीं हो सकती है क्यूंकि वो हमारी परिवार की तरह है पर उनकी वापसी संभावत दिख नहीं रही है इसलिए हम दूसरी अक्ट्रेस के और्डिशन भी ले रहे है अपनी बात आगे बरहाते हुए असित मोदी ने कहा कि आने वाले कुछ महीनों में आपको नई द्याबेन भी देखने को मिलेगी और भी बहुत कुछ नया होने वाला है द्याबेन रात और रात तो वापिस नहीं आ सकती क्यूंकि वो पांस साल बाद आ रही है तो उनकी वापसी के लिए हम जबर्दस एंट्री क्रियेट करेंगे